हैं मैं स्क्राइब को क्लास टै दो हमारे एकमे रहें तो उन्हीं से कहा कि हम अपनी समचधारी का विकास कैसे करें मेरें बड़े सारे मिटर मुझे मेसज़ करते हैं कॉल करते हैं पढ़ाही नहीं यह नहीं और तुम्हें एक बार सन्यास लेना पड़ेगा। ना पार्षनम लेन सप्ट करेंगा अगर तुम्हें महान बनने का सपना देखते हो तो कि अज कि मैंट शाम को क्लास ले रहा था तो हमारे एक मित रहें तो उन्हों भूसा इसका कि हम किसी अपनी समझदारी का विकास कैसे करें निए सूखा हुब पेड़ देखा हैं बोले देखा हैं मैंने कभी उस पर पानी चलादी किसी को देखा वह लें नहीं हमने का बस ज़ितनी यूटिलिटी पैदा कर लोगे दुनिया में कुछ चीज़ों पर इसका धियान देना अ कि दूमें शादी में गए कि तो में कोई क्काना नहीं मुंइंब फॉच्छ सभ्रात नहीं हों दुख्यूहें की बात नहीं है वह जागने की बात है कि इस प्योगी था क्या है कि Gudim Keis Está आ तुमहरा दोस्त पुरा भरार उसको टूट पर यह सौचने की बाद है कि नहीं नहीं यार इसकी यूटिलिटी ज्यादा है यह खुश हो जाए तो 100 क्रोर का टेंडर दिला दे साल भर में पस जिसने भी इसको समझ लिया मन बढ़े सारे मित्र मुझे चाचा यह कह ररे जब भलाने कहने तो तुम्हे एक बार सन्यास लेना पड़ेगा राम को लेना पड़ा, मुहम्मद को लेना पड़ा, जीजस को लेना पड़ा, बुद्ध को लेना पड़ा, महवीर को लेना पड़ा, जनक को लेना पड़ा, खृष्ण को लेना पड़ा, तुमको भी लेना पड़ेगा, अगर तुम महान बनने का सपना देखते हो तो, अगर तुम्हें नौकरी की तलाश है तुम अगर सिर्फ नौकर बनना चाहते हो कि नौकरी अ मिल जाया हम साधी करने हो हम्को वास एक बीवी मिल जाया और पिन्टु चिंटु मिल जाया और इसके फ्लैक्ट हम ज्यादा नहीं सोचते बहुत हमारे थे हमसे कहते हैं कि हमें हा तुम जितने भी महान आदमियों को उठाओगे सब में एक चीज कॉमन है कई चीजें कॉमन है एक चीज बिल्कुल कॉमन है सबने संघर्ष को जीना शुरू कर दिया कि जो संघर्ष से भाग रहा है वह आम आदमी है कौन है सर जिसके जीवन में संघर्ष नहीं है कि सब तुमारा सपना जितना बड़ा होगा तुमारा संघर्ष भी उतना ही बड़ा होगा और संघर्ष को खुशी से संघर्ष को खुशी से खेलने का नाम योग गता है कि बड़ी चुनोतियां मिलेंगे आपको बड़े लोग टेंशन देंगे सर यही तो जीवन है ना सर कदम कदम पर लोग बैठें आपको टेंशन देने के लिए अगर आप आँखोले और जानादर अपने ही लोग है कि को रिष्टदार है कोई दोस्त है को पड़ोसी है कि अगरे अगरे आदमी को यह कॉंसेप्ट समझ में नहीं आता अपने जब तुम अपनी महत्तोकांख्षा किसी को बताते हो और तुम योग्य होते हो तो जलन पैदा होती है यह मानवी प्रवीर्ति ऐसा नहीं हमारे में होती तुम्हारे में होती सब में होती है जीवन में तुम्हारी योग्यता तुम्हारी सबसे बड़ी दुश्मन होगी उसको छिपाना है 98% लाना योग्यता नहीं है योग्यता है इस दुनिया को हैंडल करना मैचयर जो लोग है न मैचयर वो दो फ्रेंट पर कभी नहीं दड़ते हैं इसके जितने हमारे युवा भाई हैं जब भी आप बाहर निकलें तैयारी करने के लिए निकलें पहलने के लिए निकलें बाकी सारे दर्वाजे बंग करते हैं तो अधी दीच ओब 30 मेरा और दमार को जिन्दा करना यह सक्षा का उद्देश नौकर बनना नहीं है सर और जिन्दा दिमाग कहीं भी होगा को कर ला मिकलाम होगा इस सब जिन्दा दिमाग हैं तो और मि 10 नंब क्लियर हैं कि हम मिड़ल क्लास के लोग हमारे पास खोने को कुछ भी नहीं है हम कौन सा मुगल फैमिली के है जब गानी फैमिली के राहूल गान्दी तीस चुनाओ हार कर फिर लड़ने के लिए तैयार है मैं राहूल तीस से बड़ा प्रभावी दूँ इस मुद्धे पर ठीक है उनकी हिम्मत की उनकी इस चीज़ की मैं बड़ी सरहना करता हूँ कि क्या बात है क्या जजबा है उस बंदे में लवाई लवेंगे जब वो गान्दी फैमिली होकर उनको चिंता नहीं मोती लाल नहरू प्रभाव शाली आदमी जवाहर लाल नहरू प्रधान मंतरी इंद्रा गांधी प्रधान मंतरी उनकी मा वेकर उनके फादर प्रधान मंतरी आप क्यों परेशान होते हो और अप्री नहीं निकला प्रभाव दूजरा दो जब हार जाओ जब चुप चब बैढ़ जाओ सब गाली देंगे तुम्हें साब अरे हम जानते थे दिल्ली में हम जान रहे थे दिल्ली जो पड़ रहे थे वो कनाट प्लेस में लड़की टहलते थे वो दारू पीते तो हमने खुद ही देखा इंको 40 बार ये दुनिया है जब तुम हारोगे ना तुम्हारी गली का सब आकर तुम्हारी कदमों पर लेड़ जाएंगे अरे भया तुम पाइदा हुए तो हमको भगवान दिखाई पर से सपने में तो हम तुम्हारे पापस बोले कि भगवान का साक्षा तो उता रहे कि अपने लिए जी ओ अपने लिए कि हारो सेंडर कर दो देने लोगाली वो उनका धर मैं सर आपने बहुत कस्च दिया उनको कि आईएस बन रहा है प्रिलिम्स निकल गया मेरा उनको जटका लगा कि अरे प्रिलिम्स निकल गया हाँ अच्छा फिर उचले गा वैश्णो देवी कि भगवान मेंस निकले किसी तरा उनको अपने बच्चेक चिंता नहीं है फिर आप लोड कर आए मोहले में कि भाईया मेरा मेंस भी निकल गया खाने नहीं बना तीन दिन मातम भाला रहा है फिर श्रीडी चले गए वहां भी हाथ पायर जोग कर आए कि अब अब अन्याय मत करना वहां चलके आए श्रीडी त प्रचाची भी पीछे से आगे मिठाई उठाई लेगे उनके बच्चे भी आगए भाईया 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 सेल्फी ले ले भाईया आपको लाया गया रहा है अच्छा हो सकता है तुम जो डरते हो ना यह तुम्हारे हार की सबसे बड़ी वजा है और अरिस्टोक रैसी चाहती है कि तुम डरो तुम जो सोचते हो ना वैसे होर्मोन रिलीज होते है तुम जब सोच ही रहे हो सचब Gentlemen मिसमें ए याट अधुम सचब हुरो तो मेरा और अफेर हो लाटी से मुस्ट जाएगा में हिर ओ चैनल थो में तुम सपने में सोच राये अफ़ेर के बारे में घैमिमूर रो तो श्मित्र से सबस्क्राइब आशेरे राए से पहोंतों सोचना ही तो है लोग सोचना में कुछ को उपकर आप पोग हैं ए नहीं है भार देश में खासकर हमारे प्रदेश में है जब शादी 25 के पाद नहीं होती है तो बड़ा लोग पूस्ते हैं तो अठाइश में हूई तो पश्जिस को प्रेशर बाहिए काब रहा है है इसा तरीक होते है मैं ऐग्या टेर होता है तुरौं हसते थे थे जाहे बाप देर मरगे लोड़का पाववर थान लिया सभघा अगर ये बात शिवा जी सोच लेते तो अगर ये बात अबराहम लिंकन सोच लेता तो अगर ये बात नेपोलियन सोच लेता तो तुम क्यों सोचते हो जब ये बात शितने नहीं सोची नेपोलीयन नहीं सोची अबर्हम लिंकोन नहीं सोची अंभेट करने नहीं सोची सब्सक्र नियुक गांदी नहीं तुम क्यों सोचते हो आम आपनी एक पार हार जागा रोएगा, डिप्रेशन में चला जाएगा, दवाई खाएगा, नीम की गोली खाएगा, यही उसकी हार है, असफल था कुछ होती ही नहीं दुनिया में, कभी असफल है, रविदास असफल है, खेल है सर, कभी जीतोगे, कभी हारोगे, जब लोग गाली देंगे, उसके लिए तयार हो, और जब जीतोगे, आकर लेड जाएंगे लोग, किसी की फुपिक ललके हो जाओगे, किसी मामूग ललके हो जाओगे, नहीं रिष्टदार पैदा हो जाएगे, तुम भी सोचो कि पहले तो नहीं थे यार यह, इस दुनिया में म मुर्दे का नहीं होता सर चाहिए जितना बड़ा अपराधी हो जब मरता है ना तो दुखी होते हैं लोग कि तुम्हें पता करने हैं कि तुम जिंदा हो कि नहीं अगर तुम जिंदा हो तो लोग तुम पर हसेंगे अगर तुम जिंदा हो तो लोग तुम्हारा विरोध करेंगे यह सब जिंदा होने की निशानिया हैं जब तुम फर्स्ट रैंक आए हो और मुस्कुरा रहे हो उस मु जो ओड सिचुएशन में ओड ओड विपरीत परिस्थिती में जो आदनी मस्कुरा रहा है उस वही महान है कल इसी उद्देश के साथ आप से फिर मुलाकात होगी जहन